वनकम, वंदनम, स्वागतम, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपकी प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian Express के Editorial आइडिया और एक्सप्लेनेशन पेज के डिस्कशन पे। आज डेट है 23rd May, थर्सडे है डे। तो देख लेते हैं आर्टिकल। इस साइड जो है एक आर्टिकल आपको पता होगा अभी रिसेंटली जो है पुणे में एक सत्रह साल के लड़के ने दो लोगों को मार दिया है कार एक्सीडेंट से, ठीक है। तो उसी पे जो है राइटर जो मीरन चंदा बोरोकर हैं, ये बोरवांकर जो हैं, सॉरी एक्चुअली ये जो है एज अ ऑफिसर रही हुई हैं, आईपीएस ऑफिसर, ठीक है। देखिए यहाँ पे रिटायर आईपीएस ऑफिसर है लिखा है राइटर का, ठीक है। तो यहाँ पे ये बता रही हैं कि किस तरीके से हमारे सिस्टम में फ़ॉल्ट है, ठीक। तो देख लेते हैं क्या है। और इस साइड लेफ्ट साइड में इन्फ्लेशन के बारे में है कि ग्रोथ जो है आपकी सेवन परसेंट है या सेवन पॉइंट फाइव है, आरबीआई क्या कहता है, ठीक है, एनएसओ क्या कह रही है, और फोर्थ क्वार्टर की डेटा भी आई नहीं है, वो क्या कहने हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, डिस्कस कर लेंगे। इसके अलावा एक आर्टिकल आपके जो क्लाइमेट पे है कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो जो हमारा जो पेस्ट्राइल का जो जैसे जिसको बोलते हैं ना चारावा बोलते हैं, तो वो जो लैंड है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा है। इसके अलावा जो है और क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं माउंटेन पैस्चर्स में या टुंड्रा प्लेट्यू में, ठीक है, या शर्ब लैंड हो गई, तो वहाँ क्या इम्पैक्ट पड़ा है क्लाइमेट की वजह से, तो वो एक नज़र डाल लेंगे इसमें, ठीक है। पैस्ट्रोलिज्म को किस तरीके से प्रोटेक्ट प्रोटेस्ट किया जाता है या नहीं किया जाता, जितना हम एम्फेसाइज फॉरेस्ट कवर को देते हैं उतना पैस्ट्रोलिज्म को नहीं देते हैं, इसी पे ये आर्टिकल है, ठीक है। इसके अलावा आइडिया पेज से एक आर्टिकल है ईरान और इंडिया के रिलेशनशिप पे, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम आर्टिकल। तो देखिए सबसे पहले ये वाला जो केस है, आपको पता होगा कि अभी जो है रिसेंटली पुणे में क्या हुआ, सत्रह साल के एक लड़के ने ड्रंक होके, ठीक है, पूरा ड्रंक होके, बाकायदा वीडियो भी है सोशल मीडिया में आपने देखा होगा, ड्रंक होके कार व्हीकल फोर व्हीलर चलाया और दो लोगों की इससे डेथ हो गई है एक्सीडेंट, ठीक है। तो ये रहा एक तो इशू, ये है मुद्दा। लेकिन अब बात क्या है, तो राइटर यहाँ पे ये बताना चाह रही हैं कि ये इस तरह की जो चीज़ें होती हैं ना वो इररिस्पॉन्सिबल ऑफ ड्राइविंग की वजह से होती हैं। सेफ्टी और सेफ्टी के साथ अगर चलाया होता, होश के साथ चलाया होता तो ये नहीं होता। और ऐसे इंसिडेंट राइटर बता रही हैं कि ये पहला नहीं है, क्योंकि अब जैसे बहुत फेमस सेलिब्रिटी सलमान खान के द्वारा दो हज़ार दो में भी ये इंसिडेंट हुआ था, ठीक है। तो अब ये केस जो है जो कि सलमान खान के ऊपर चला, वो तेरह साल पहले ही इस केस को रफा दफ़ा कर दिया गया, ठीक है, क्रिमिनल जस्टिस के तहत। तो यहाँ पे जो है राइटर जो है थोड़ा सा हमारे सिस्टम को जो है लूप होल बता रही हैं, इसमें क्या है डेटा यूज़ किया इन्होंने। इन्होंने कहा है कि क्राइम इन इंडिया 2022 के अकॉर्डिंग जो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो है उसने डेटा बताया है कि 90% ऑफ जो डेथ्स हैं ना वो हमारे एक्सीडेंट में जो होने वाले डेथ्स हैं वो नेग्लिजेंट ड्राइविंग की वजह से हैं, ठीक है। इसके साथ साथ हिट एंड रन केसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा कोर्ट में पेंडिंग है, जिनका सॉर्ट ही नहीं हुआ केस, ठीक है। वो वायदा पे वायदा चल ही रहे हैं, मुकदमे चल ही रहे हैं, ठीक। इसके अलावा जो है इन्होंने बोला है कि कन्विक्शन रेट जो है इसमें काफ़ी लो है, थर्टी परसेंट है मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में तो स्पेशली, ठीक। तो इसके साथ साथ डिले जो रिजल्ट है, फाइनली रिजल्ट में डिले की वजह से भी जो है इसमें लोगों को जो एक डर होता है ना, ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सिटीजन्स के लिए, वो नहीं है यहाँ पे, ठीक। इसके अलावा जो जनरल इंप्रेशन है जुडिशियल का वो काफ़ी बहुत ही बहुत बुरा है, क्योंकि कई लोगों को ये लगता है कि अगर आपका थोड़ा बैकग्राउंड फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग है तो आप कुछ भी केस करोगे ना तो आपको बेल दिला दिया जाएगा, या कहीं ना कहीं किसी सिस्टम के लूप होल को पकड़ के, जैसे फॉर एग्जांपल नाबालिग को यहाँ राइटर लूप होल ही बता रही हैं, क्योंकि नाबालिग, अब जैसे सोचो वो ड्रंक है, ड्रंक था, है ना, उन्हें पीना पता है, और वो जो कार फोर व्हीलर चला रहे हैं उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी अलाउ नहीं है, क्योंकि वो अठारह से कम एज से पहले तो लाइसेंस मिलता ही नहीं है। तो इतनी नॉलेज आपको होने के बाद है तो आपको ये नहीं पता कि किस तरीके से चलाए जाना चाहिए वे, व्हीकल को। तो यहाँ पे राइटर जो है मेनली सिस्टम को थोड़ा जो है क्रिटिसाइज़ कर रही हैं, ठीक है, जिस वजह से ये लोग फ्री हो जाते हैं। स्पेशली जुडिशरी का भी सिस्टम यहाँ पे इन्वॉल्व है, not police only, even judiciary को भी यहाँ क्रिटिसाइज़ कर रही हैं। अब देखिए यहाँ पे डेटा इन्होंने यूज़ किया है कि 2023 में क्या हुआ कि पार्लियामेंट ने है ना एक डेटा बताया, लॉ कमीशन के अकॉर्डिंग रिकमेंडेड डेटा था, 1987 में ही रिकमेंड था कि भैया अगर आपकी किसी भी सिटी में पुलिस का और पॉपुलेशन का अगर रेशो हम देखें ना तो एक लाख लोगों पे 152 पुलिस होनी चाहिए, सॉरी एक लाख पॉपुलेशन पे 222 जो है पुलिस होनी चाहिए, लेकिन एक्चुअल में हमारे पास कितनी है, 152 पर लाख है, ठीक है। तो रेशियो बहुत कम है। और इसके साथ साथ जो है एक डेटा राइटर बता रही है, the data on police organisation में 2022 का डेटा है जो कि आपका the bureau of police research and development के द्वारा निकाला गया था, जिसमें इन्होंने बोला है कि काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी पुलिस की जो है, जैसे नियरली फोर लाख वैकेंसी जो है देश में खाली पड़ी है पुलिस की। तो इस तरीके से जो लो रेशो है ना, ये लो रेशो मतलब आ, किस चीज़ का low ratio, high rate of vacancy ज़्यादा रहना, ठीक है, जो प्रपोर्शन होना चाहिए पीपल का और पुलिस का जो प्रपोर्शन है वो बहुत ही मिसबैलेंस्ड है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी जो है एक इम्पैक्ट डालती हैं सिस्टम में, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने एक डेटा और यूज़ किया है, इन्होंने कहा कि अगर हम बात करें क्राइम इन इंडिया 2022 जो रिपोर्ट थी वो ये इंडिकेट करती है कि 75% जो डेथ्स हैं ना हमारे इंडिया में वो रोड एक्सीडेंट, एक मिनट, वो रोड एक्सीडेंट से होते हैं, ठीक है, और स्पेशली जो है नेग्लिजेंस की वजह से होता है। और 65% ऑफ केसेस जो है हिट एंड रन केसेस हैं, that means आप फटाफट जैसे कार चला रहे हो और आपने किसी को मारा और फटाफट वहाँ से रफा दफा हो गई, ये केसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो इस तरीके से ऑल्दो राइटर बता रहे हैं कि फिर भी जो ऑफिसर्स हैं, जो प्रोसिक्यूटर हैं, वो नए टेक्नोलॉजी के साथ वेल इक्विप्ड के साथ फॉरेंसिक लैब का यूज़ करते हुए जो है पहले के कंपैरेटिवली डिटेंशन करते हैं कि कहाँ हुआ, किस वजह से हुआ केस, लेकिन फिर भी जो है काफ़ी ज़्यादा लूप होल है। और अगर थर्ड पॉइंट बताती तो वो जुवेनाइल वाली बताती हैं। आपको पता है कि जुवेनाइल का जो है, जो अंडर एटीन के रहते हुए juvenile justice protection of children act 2015 के अकॉर्डिंग अगर कोई पर्सन 18 से अंडर है, ठीक है, और वो कोई भी क्राइम करता है तो उस पर जो है या तो जुवेनाइल के कस्टडी में उसे भेज दिया जाएगा कुछ महीनों के लिए और उस पर जो है मुकदमा नहीं चलाया जा सकता, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ ये बता रही है, स्पेशली जो है इसकी एज 16 से 18 के बीच में होगा, अगर उसके द्वारा हीनियस क्राइम किया जाता है under the Indian penal code तो यहाँ पे केस नहीं स्टैंड होता है ना, क्योंकि वो जुवेनाइल है। That means हमारे जुवेनाइल एक्ट ये बोलता है कि 18 से कम उम्र के बच्चों के द्वारा जो भी कर्तव्य या जो भी चीज़ की जाती है वो जानबूझ के नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि वो नाबालिग है, ठीक। तो इस तरीके से इस तरीके से अगर आप इस केस में देखोगे ना तो पुलिस ने क्या किया, जो वो बच्चा जो लड़का था जो अंडर सेवेंटी जिसने मेन कार चलाया था, उसको बोला आप एस से लिखो, ठीक है, एस से लिखो किस पे, एक्सीडेंट पे, ठीक है, एस से लिख के उसे जो है भेज दिया, जस्टिस जो है एफ आई आर वगैरह फाइल नहीं करवाई है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे जो पुणे की पुलिस है ना, उन्होंने ये बात भी लिखी है केस में कि ये जो मर्डर हुआ है ये जानबूझ के नहीं है, ये मर्डर नहीं है, बाय एक्सीडेंट है, और जिसके द्वारा हुआ है वो नाबालिग है, वो माइनर है, सबसे बड़ी बात, ठीक है। माइनर वर्ड का यहाँ जो है यूज़ करके उसे रफा दफ़ा किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर बता रही हैं कि ये केस पहला नहीं है, इससे पहले आपको याद होगा दो हज़ार ट्वेल्व, दो हज़ार बारह का एक रेप केस हुआ था जिसको हम निर्भया केस कहते हैं, जिसमें भी I think पांच लोग थे मेनली, उसमें से एक जो है लड़का था जो अंडर सेवनटीन था, है ना, तो उसे छोड़ दिया था। तो इस तरीके से चीज़ें हैं जो तो राइटर यहाँ पे यही बता रही है कि देखिए अगर एथिक्स नहीं है ना तो इन जैसी चीज़ों को हम टीनेजर्स को हम नहीं आ, सही कर सकते हैं। स्पेशली एथिक्स की लेक होने की वजह से वो लोग ड्रग्स, अल्कोहल्स, बार में जाना, कैफ़ेज़ में जाना, इसको कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपके एक सिस्टम को ही एक बहुत गंदा एग्जाम्पल सेट करता है। तो यहाँ पे राइटर बता रही है कि लॉजिकल कंक्लूजन निकालने की हमें यहाँ ज़रूरत है, ठीक है। तो ये एक ओवरऑल आर्टिकल था। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए आपको पता होगा कि एनएसओ जो है हर महीने, हर तीन महीने जो है रिपोर्ट निकालती है। तो एनएसओ की जो है इन्होंने दो हज़ार तेईस चौबीस की जो ग्रोथ है फोर्थ क्वार्टर की, जैसे आपको पता होगा कि हर एक साल जो है ती-, चार क्वार्टर्स में बटा हुआ है तीन तीन महीने में, और एनएसओ निकाल निकालती है डेटा कि हर तीन महीने में जो है ग्रोथ क्या हुई है, किस इंडस्ट्री की पीक पे गई है, कौन सी लो गई है। तो इसमें दो हज़ार तेईस चौबीस में ये एक्सपेक्ट था पूरे साल जो है चारों क्वार्टर्स में।
सेवन पॉइंट थ्री का, ठीक है, सेवन पॉइंट थ्री की ग्रोथ रहेगी, लेकिन अभी लास्ट अभी बचा हुआ है, एक क्वार्टर का डेटा नहीं आया, लेकिन फरवरी में जो है एस्टिमेट किया गया था तो उसमें माना गया है कि सेवन पॉइंट सिक्स तक जो है ग्रोथ हो रही है, ठीक है। तो अभी जो है राइटर बता रहे हैं कि अभी न्यू रिपोर्ट, रिपोर्ट आरबीआई के द्वारा आई है, जिसमें इन्होंने पहले तो बोला था कि हमारी ग्रोथ दो हज़ार तेईस चौबीस के बीच में जो है वो सेवन पॉइंट वन रहेगी, लेकिन रही अराउंड सेवन पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो वैसे तो इससे भी पहले उन्होंने सेवन परसेंट बोला था जब लास्ट टाइम मॉनेटरी कमेटी की जो है आरबीआई की मीटिंग हुई थी, ठीक है। खैर ये इंपॉर्टेंट नहीं है, देखिए हर दो तीन महीने में ये निकलता ही रहता है, आपने भी देखा होगा हमने तीन महीने में बहुत सारे आर्टिकल सिर्फ इसी डेटा पे लिखा है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें हैं, एक दो लाइन जैसे राइटर बता रहे हैं कि यहाँ पे देखिए इंप्रूव होने का बहुत बड़ा रीज़न जैसे G S T e way bill है, जैसे अगर आप जो है ड्राइविंग करते हैं तो वहाँ पर आपको टोल टैक्स में पहले बहुत देर से खड़े होकर टैक्स पे करना पड़ता था, टोल टैक्स पे करना पड़ता था, लेकिन अब तो G S T e way bill आ गया, ठीक है, स्पेशली वो ट्रक वगैरह के लिए, कमर्शियल व्हीकल्स के लिए, है ना। और अगर आप बात करोगे तो steel consumption, cement production market जो है ये काफ़ी अभी जो है पहले के कंपैरेटिवली थोड़ी रिकवर कर रही है। और स्पेशली अगर हम बात करें रूरल एरिया की, अगर हमने कुछ टाइम पहले देखा था कि फास्ट मूविंग कंजम्पशन गुड्स जो होती है ना वो आपकी रूरल एरिया में काफ़ी लो है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी मानसून नहीं है, पिछले साल भी मानसून नहीं था, बारिश नहीं है, तो क्रॉप का जो है कल्टीवेशन अच्छा नहीं हुआ, तो लोगों के पास रुपए नहीं है, है ना, जिसकी वजह से वो मार्केट में जाके एक्सपेंडिचर करें। तो लेकिन अब धीरे धीरे वो चीज़ बढ़ रही है, बदल रही है, ठीक है। और as per the Nielsen I Q data के अकॉर्डिंग रूरल की जो डिमांड है फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स की जो है वो अर्बन के कंपैरेटिवली मार्च से जनवरी से मार्च के क्वार्टर्स में पहले से बेटर हुई है, ठीक है। और स्पेशली जो है टू व्हीलर और थ्री व्हीलर्स में जो है ग्रोथ रजिस्टर्ड की गई है, ठीक है। और इसके अलावा जो है अगर हम बात करें मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स में भी जो है ग्रोथ देखी गई है इस बार अप्रैल में, ठीक। काफ़ी पहले के कंपैरेटिवली जॉब और वेजेस में भी जो है परसिस्ट है, ना लो हुई है ना कम हुई है, ठीक है, परसिस्टेंट है। और अगर हम इन्फ्लेशन की बात करें तो इन्फ्लेशन हमारा जो है अप्रॉक्स फूड इन्फ्लेशन 7.9% था, कोर इन्फ्लेशन आपका जो है 3.2% तक आ गया है। ऑल्दो अनसर्टेनिटी है फूड प्राइस, ये लगाया जा रहा है कि अब जो है आने वाले टाइम पे ये कम होगा, ठीक है। लेकिन अब देखिए अब अब लास्ट जून के बाद जो है मानसून आने के बाद पता चलेगा, चीज़ें वापस चेंज होंगी, डेटाज आएगा, तो ठीक है। एक बेसिक था इससे ऐसे। देखिए एक चीज़ और मैं बता दूं आपको, ऐसे वाले जो डेटाज होते हैं ना, आप इसको लिखा मत करो, नोट्स बनाने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि हर एक महीने हर तीसरे महीने में जो है ये चेंज होगा और हर पूरे एक साल में चेंज होगा। तो आपको है ना हमेशा इकोनॉमी में याद रखना, जैसे हमने कल रशिया का पढ़ा था, उससे पहले हमने एक इकोनॉमी का पढ़ा था, पिछले पाँच साल में हमने कितना ज़्यादा राइस और शुगर का इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया है, है ना, याद है आपको। तो वैसे वाले डेटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप पी वाई क्यू को भी एनालाइज करो, आपको पता चल जाएगा पाँच साल में पिछले, अब वो कहेंगे कि पिछले कुछ सालों से आपका जो इम्पोर्ट है वो किस चीज़ पे ज़्यादा रहा है, तो वो इम्पोर्ट एक महीने, दो महीने या एक साल का नहीं होता, कम से कम मिनिमम पाँच से दस साल का होता है। तो ऐसे डेटाज लिखना। बस ये आर्टिकल इसलिए हम कवर करते हैं क्योंकि ऐसे हर महीने, हर तीसरे महीने, फिर धीरे धीरे करके पूरे साल, तो क्या होता है जब दो साल बाद, तीन साल बाद भी आप पढ़ोगे तो आपको ये चीज़ें लिंक होती है ना, चीज़ें बहुत पुरानी भी लिंक होती हैं। अब जैसे E G S T E way bill तो बहुत पहले आ गया था दो हज़ार अट्ठारह के आसपास, है ना। तो इस तरह से चीज़ें लिंक होती हैं, तो इसलिए हम एक बार कवर कर लेते हैं। लेकिन ये वाला जो डेटा है, ये वाला जो, जो इसका है क्राइम वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डेटाज लिख लेना आप, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल में चलते हैं। देखिए इसमें ये है कि राइटर ने बताया कि देखिए अगर आप ग्लोबल की बात करोगे कब से 1960 से लेकर 2019 के बीच में, तो वर्ल्ड की जो जीडीपी है 37% ग्रोथ हुई है, लेकिन ये अभी तक ना ग्लोबल वार्मिंग से इम्पैक्ट नहीं हुई है, ठीक है। ये किसने कहा है? यूएस की national bureau of economic research ने ये डेटा निकाला है। जैसे हम आए दिन ये कहते हैं ना, जैसे आपने बहुत सारे आर्टिकल सुने होंगे कि अगर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, ठीक है, तो जैसे इंडिया की कम से कम तीन पॉइंट चार परसेंट जी डी पी डाउन हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आर्टिकल राइटर बता रहे हैं कि अभी तक तो इम्पैक्ट नहीं पड़ा इवन ग्लोबली, ठीक है, लेकिन आगे देखते हैं क्या होता है। तो अभी जैसे रिसेंटली बताया है कि नेचर एक जर्नल है, ठीक है, उसमें भी इन्होंने बताया कि, कि आने वाले टाइम पे नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स ईयर्स में ना क्या होगा कि क्लाइमेट चेंज की वजह से, ठीक है, क्लाइमेट चेंज की वजह से बिना क्लाइमेट अगर चेंज नहीं होता, नो क्लाइमेट चेंज होता, तो लोग जितनी ग्रोथ करते उससे कम ही ग्रोथ हो पाएगी, ठीक है। ये किसने कहा है? नेचुरल करके जो जर्नल है उसमें ये लिखा गया है कि विदाउट क्लाइमेट चेंज में अगर ग्रोथ होती तो 26% ज़्यादा, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप सौ रुपये कमा रहे हो तो आपका, आपकी थी पाँच सौ रुपये कमाते आप, लेकिन ये एग्जाम्पल है हाइपोथेटिक जस्ट नॉर्मल समझने के लिए कि क्लाइमेट चेंज की वजह से जहाँ आप सौ रुपये कमा रहे हो, जबकि अगर क्लाइमेट चेंज नहीं होता तो आप पाँच सौ रुपये कमा रहे होते, तो ये चीज़ बताई गई है, ठीक है। तो तो यहाँ पे ना, यहाँ पे दोनों चीज़ें, नेक्स्ट जो जनरल है इसका भी और जो नेचर जनरल है इसका भी और जो एन ई बी आर है इसका डेटा दोनों का इक्विवेलेंट नहीं है, अनइक्वल है, है ना। कोई कह रहा है कि इम्पैक्ट नहीं पड़ा, कोई कह रहा है इम्पैक्ट पड़ेगा तो इससे डबल ट्रिपल जो है आपको में वो का क्या बोलते हैं इम्पैक्ट पड़ेगा, है ना। तो अब जो है वार्मिंग, लेकिन बात है, लेकिन देखिए यहाँ पे अगर हम इनके अलावा हम बात करें कि जो आपका क्लाइमेट चेंज है वो किस किस के वजह से इम्पैक्ट होता है, जैसे हीट वेव्स हो गया आपके, ठीक है, इसके अलावा आपका जो फ्लड्स हो गए, स्टॉर्म्स हो गए, या और भी चीज़ें हैं जो क्लाइमेट में सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट करती है और सबसे ज़्यादा ये लोगों की हेल्थ को इम्पैक्ट करती है, प्रोडक्टिविटी को लॉस करती है, लाइवलीहुड्स को हिट करती है ये, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत सारी रीजन ऐसे हैं जहाँ पर हिट जो है यानी क्लाइमेट चेंज का सच में वास्तव में बहुत ज़्यादा हुआ है। जैसे आप ड्राई लैंड्स की अगर हम बात करें तो अभी रिसेंटली जो है UN convention on combat desertification ने अपनी एक रिपोर्ट निकाली है जिसमें इन्होंने बोला है कि अभी ना हमारे जो डेजर्ट शर्ब लैंड्स हैं, माउंटेन पैस्चर्स हैं, टुंड्रा प्लेट्यूज़ हैं, यहाँ बहुत ज़्यादा क्लाइमेट का इम्पैक्ट पड़ा है, ठीक है। फिफ्टी परसेंट ऑफ जो ये सारे लैंड्स हैं, है ना, जिसमें आप मान लो जिसमें आपके जैसे गाय हो गया या फिर भेड़ हो गया, ये सब चीज़ें चारा चर, चरने जाते हैं वहाँ पे, तो ये मेनली डिग्रेड हुए हैं, ठीक है। और सबसे जबकि ये वर्ल्ड का बहुत बड़ा कार्बन सिंक का एक काम करता है, ठीक है। कहीं ना कहीं से जो है नेग्लेक्ट किया गया है पॉलिसी मेकर्स ने as well as compare forest के कंपैरेटिवली, ठीक है। तो राइटर कह रहे हैं कि अब जाके जो है socio ecological role of pastoralist जो है पॉलिसी मेकर ने ध्यान देना शुरू किया है। अगर हम इंडिया की बात करें तो जैसे मालद मालधरीज है, वन गुज्जर्स हैं, राबरीज हैं, तो ये लोग ऐसे हैं जो स्पेशली इन सारे पैस्चर पैस्चर लैंड में रहते थे, ठीक है। अभी भी रहते हैं काफ़ी ज़्यादा, आपको जो है उत्तराखंड और जो नॉर्थ वेस्ट यूपी मिलेगा उन रीजन्स में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर बता रहे हैं कि वैसे तो क्लाइमेट चेंज पे ग्लोबल क्लाइमेट पॉलिसी जो है कंसर्न है काफ़ी इन चीज़ों पे, लेकिन हमें और ध्यान देने की ज़रूरत है, स्पेशली इनकी वजह से फ्लड, स्टॉर्म्स, ड्रॉट जितना इम्पैक्ट पड़ता है उसी का ही इम्पैक्ट इनका भी पड़ता है, ठीक है। और अभी जैसे एनबीआर ने अपने मैक्रो लेवल में बताया, सेम यूएन रिपोर्ट ने भी बताई है डेजर्टिफिकेशन में कि हमें जो है क्लाइमेट रेजिलिएंट एक्शंस उठाने की ज़रूरत है, ठीक है, ताकि हम जो है हीट वेव्स हो गया या जो आपका ड्रॉट है, एग्रीकल्चर पे इम्पैक्ट है, हेल्थ फैसिलिटीज़ पे जो इम्पैक्ट पड़ेगा उससे हम मिटिगेट कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे है। और अभी जैसे अभी नेक्स्ट जैसे आपको पता होगा कि नेक्स्ट जो कोप की मीटिंग है ना वो अजरबैजान के कैपिटल बाकू में होने वाली है। तो देखते हैं कि आगे ये इस चीज़ पे ध्यान देते हैं या नहीं देते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट आर्टिकल जो है ईरान और इंडिया के रिलेशनशिप में है। आपको पता होगा कि अभी हमने आ, कल भी आर्टिकल कल या परसों हमने कवर किया था, जो मिस्टर प्रेसिडेंट है आ, उनकी डेथ हो गई रेजिनी की, है ना। तो अब बात आ जाती है कि क्या होगा, इंडिया को किस तरीके से इम्पैक्ट पड़ेगा। अब सारा का सारा जो ईरान का मेन पावर है ना, वहाँ के जो सुप्रीम लीडर है अली खमेनी, आयतुल्लाह अली खमेनी, है ना, वही लीड करेंगे, ठीक है। तो अभी राइटर यहाँ बता रहे हैं कि देखिए अगर अभी रिसेंट टाइम की बात करें इंडिया और ईरान की रिलेशनशिप की ना, तो ईरान को इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड डिसअपॉइंट किया है। क्यों? स्पेशली यूएस की वजह से और वेस्ट के के वजह से, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि जैसे यूएस है, ठीक है, यूएस जो है ईरान को, ईरान के ऊपर, ठीक है, चाइना के ऊपर, रशिया के ऊपर, इन कंट्रीज़ पे ये सैंक्शंस लगाता है। लेकिन वहीं जो है यूएसए जो है इसराइल हो गया या आपका जापान हो गया या साउथ कोरिया हो गया, ठीक है, इन नेशंस के साथ इसका काफ़ी अच्छा, इंडिया भी हो गया इसमें, ठीक है, काफ़ी अच्छा सपोर्टिंग है। तो यहाँ पे जो है आपको पता होगा कि 2017 के आसपास की बात है कि है ना यूएसए ने काफ़ी सैंक्शंस लगा दिए थे ईरान पे, पता है किस चीज़ के लिए, कि ईरान जो है न्यूक्लियर सप्लाई करता है, न्यूक्लियर पावर की टेस्टिंग करता है। लेकिन फिर बाद में देखा गया काफ़ी ज़्यादा तो पता चला कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके अलावा जो है ईरान पे काफ़ी ज़्यादा 2018 में ना पता क्या हुआ था, अठारह में यूएस ने ये भी अनाउंस किया था कि अगर कोई भी कंट्री, अगर कोई भी कंट्री ईरान के साथ ट्रेड करेगी ना, तो इसके सैंक्शंस के साथ साथ मैं उस कंट्री पे भी सैंक्शंस लगा दूंगा, उससे, उसके उप-, उसके साथ भी यूएस ट्रेड नहीं करेगा और यूएस के अलायंस में जितने भी कंट्रीज़ हैं वो भी नहीं करेंगे। तो उस समय काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में कौन पड़ गया था, इंडिया पड़ गया था। क्यों? क्योंकि इंडिया का और रश-, ईरान का काफ़ी अच्छा रिलेशन है। किस वजह से रिलेशन अच्छा है आपको मैंने बताया था। एक तो आपका जो चाबहार पोर्ट है, क्योंकि देखिए का-, पाकिस्तान के साथ हमारा रिलेशन अच्छा नहीं है, हमें पोर्ट की ज़रूरत है क्योंकि हमें नॉर्थ साउथ कॉरिडोर में जाना है जिससे हमें अफ़गानिस्तान में पहुंचना है, इसके साथ साथ जो है यूरोपियन यूनियन कंट्रीज़ में पहुंचना है, तो उसके लिए हमारे पास एकमात्र रास्ता था चाबहार पोर्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ईरान के साथ ये रिलेशन बढ़ा। इसके अलावा एससीओ में जो है इंडिया ने, अ, ईरान की, अ, जो है प-, मेंबर के फॉर्म में जो है, अ, अ, सिग्नेटरी करवाया कि मेंबर अब से जो है परमानेंट मेंबर में वन ऑफ the member जो है ईरान भी होगा। तो इस तरीके से ईरान और जो इंडिया का रिलेशन है वो काफ़ी अच्छे से चल रहा था, ठीक है। लेकिन यूएस के बीच बीच में दखल अंदाज की वजह से काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट मिला है। और स्पेशली राइटर बता रहे हैं कि यहाँ पे नरेंद्र मोदी की जो गवर्नमेंट अभी रिसेंटली है, इन लोगों ने इस, इस गवर्नमेंट ने काफ़ी ज़्यादा, अ, न-, निराश किया है ईरान को। क्यों? क्योंकि इसने, अ, क्योंकि इस एनडीए गवर्नमेंट ने क्या किया है, गल्फ़ और सऊदी अरब और यूएई के साथ मिलकर, क्योंकि इन सारे गल्फ़ कंट्रीज़ को कौन सपोर्ट करता है, यूएस करता है। तो यूएस के साथ इन लोगों के साथ काफ़ी अच्छी पार्टनरशिप बनाई है एज़ कंपेयर ईरान के, ठीक है। और ये ऊपर से अभी जो है 2020 में अब्राहम अकॉर्ड भी इनका साइन हुआ था, वो किस किस के बीच में, इसराइल, यूएई, बहरीन, मोरक्को और लेटर सूडान के साथ, ठीक है। इसमें डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप के लिए इन्होंने अब्राहम अकॉर्ड को साइन किया, ठीक है। तो यहाँ पे मेनली यूएस ने डिप्लोमेटिकली प्ले गेम खेला था, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए भी कहीं ना कहीं रीज़न बता रहे हैं राइटर कि ईरान क्यों नाराज़ हुआ है। इसके साथ साथ इंडिया ने एक और कदम उठाया 2021 में आई टू you to में। आई टू you to में कौन मेंबर है, इंडिया है, इसराइल है, यूएई है, यूएस है। तो ये क्वाड्रिलेटरल एक, एक, अ, क्वाड की जैसे ही ग्रुप हो गया। क्वाड का भी पता है, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, यूएस है, इंडिया है, ठीक है। तो ये स्पेशली जो है चाइना को काउंटर करने के लिए था। और ये वाला जो ग्रुप है आपका आई टू you to का, ये वेस्ट की कुछ कंट्रीज स्पेशली आपका जो पैलेस्टीन है या फिर आपका जो ईरान है, है ना, इन कंट्रीज़ के साथ यूएस की नहीं बनती है, तो इनको काउंटर करने के लिए ये ग्रुप बनाए गए थे, ठीक है। तो यहाँ जो है राइटर बता रहे हैं कि जो अच्छा खासा रिलेशन है इस बार कुछ सालों से, पिछले कम से कम अगर आप 10 सालों या स्पेशली पिछले 3-4 सालों से जो है इंडिया ने काफ़ी नाराज़ किया है, नाराज़, अ, किया है ईरान को, ठीक है। ऑल्दो जो है यहाँ पे इसराइल, इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा जो है इसराइल, अरब कंट्रीज़, यूएस के साथ एक फॉर्मल रिलेशंस रखा है, कोलिशन रखा है, स्पेशली अगर वेस्ट एशिया गल्फ में रखोगे। लेकिन यहाँ पे जो है ईरान मेनली एडवाइजरी के फॉर्म में ही रहा है इसके लिए, ठीक है। और अगर हम बात करें और हम बात करें कि इनके रिलेशन में कि वेस्ट के जितने भी गल्फ कंट्रीज़ हैं और इंडिया का रिलेशन हो या और कंट्रीज़ के साथ रिलेशन को जोड़ने के काम पीछे से पता है कौन कर रहा है, वो यूएसए ही कर रहा है। फ्रंट डोर से तो नहीं कर रहा है, लेकिन बैक डोर में एज अ गार्जियन के फॉर्म में ये काम कर रहा है, ठीक है। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं, और ऊपर से आपको पता है कि यूएस जो है पैलेस्टीन के इशू में इसराइल के साथ सपोर्ट है, पैलेस्टीन का बिल्कुल सपोर्ट नहीं है। तो ये भी है क्योंकि जो ईरान है वो जो है पैलेस्टीन के सपोर्ट में रहता है, ठीक है। तो ये भी एक इम्पैक्ट पड़ता है अपने जो रिलेशनशिप है ईरान के साथ, इसी वजह से ईरान अनहैप्पी भी है। इसके साथ जो है अभी रिसेंटली बता रहे हैं कि जो सितंबर में जी ट्वेंटी का समिट हुआ था ना इंडिया में, तो वहाँ पे इंडिया ने मिलकर, इंडिया ने होस्ट किया था, तो इंडिया ने कुछ मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ के साथ मिलकर क्या बनाया, India Middle East economic corridor, जिसको हम I M E C बोलते हैं, इसका अनाउंसमेंट किया, जिसमें कौन कौन से हैं, स्पेशली जो है इंडिया और वेस्ट एशिया के जो पोर्ट्स हैं उसमें रेल को लिंक किया जाएगा। स्पेशली जो है हैफा पोर्ट जो इसराइल में है, हैफा पोर्ट के साथ जो है रेल को कनेक्ट किया जाएगा, ठीक है। और ये एमओयू जो है साइन हुआ है स्पेशली यूएस और यूरोपियन यूनियन के साथ मिलकर, और इसमें सऊदी अरब जो है, सऊदी अरब और इसराइल जो है मेनली रिमार्केबल एक पार्टिसिपेंट है, ठीक है। और ऐसा देखा गया कि धीरे धीरे वापस से इसराइल और सऊदी अरब भी जो है मिलके आ रहे हैं ग्रुप, जिसमें जिस I M E C में ईरान को सीधा सीधा जो है नेगलेक्ट किया गया था, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं तो इंडिया और ईरान के बीच में अगर रिलेशन बचा है तो वो सिर्फ और सिर्फ चाबहार पोर्ट में है, क्योंकि ईरान को I M E C इतने बड़े एम ओ यू में इन्वॉल्व नहीं किया यूएसए ने, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइटर बता रहे हैं कि अगर आप चाबहार पोर्ट की बात करोगे तो इसीलिए क्योंकि हमें अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया तक अगर रीच होना है तो हमारे पास ईरान का जो चाबहार पोर्ट है वही रह जाता है ऑप्शन, ठीक है। लेकिन फिर वापस क्वेश्चन यही आ जाता है कि इतनी चीज़ों के बावजूद भी वापस ईरान और इंडिया के बीच में इतना इक्वली एंथुजियाज़म कैसे हो जाता है, क्योंकि देखिए अगर आप बात करें कि यूएस का जो लेटेस्ट एग्रीमेंट था, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा थ्रेटनिंग था किसके लिए, स्पेशली ईरान के लिए। लेकिन इसके बावजूद भी इंडिया ने कहीं ना कहीं ईरान के साथ रिलेशनशिप को बना के रखा है। स्पेशली अगर आप बात करोगे 2016 में तो इसने ईरान के साथ सैंक्शंस लगा दिए थे, ईरान के साथ कोई भी दोस्ती किसी भी तरह का ट्रेड के लिए बैन कर दिया था यूएसए ने, है ना। तो यहाँ पे इसके बावजूद भी इंडिया ने जो है अपना रिलेशन बना के रखा, स्पेशली ईरान के साथ अफगानिस्तान को आगे अपने, क्योंकि आपको पता है अफगानिस्तान में भी इंडिया ने पार्लियामेंट बनवाया है, वहाँ काफ़ी ज़्यादा डैम बनवाए हैं, इंडिया का इंडिया का बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है अफगानिस्तान में, है ना। और अफगानिस्तान रीच होने के लिए आपको ईरान से जाना ही पड़ेगा, ठीक है। और दस साल तक दस साल तक अफगानिस्तान और ईरान और इंडिया ने जो है तीनों ने ट्राईपेट करके एक एग्रीमेंट साइन किया है, जो ये तीनों मिलकर इस पोर्ट का, कौन सा पोर्ट का, चाबहार पोर्ट का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से काफ़ी प्रेशर के बावजूद भी जो है ये चीज़ें मेंटेन है इंडिया के द्वारा।
और अभी जो अगर आप बात करोगे कि इसराइल हमास का जो अभी ऑनगोइंग इशू है, ठीक है, आपको पता होगा कि इसमें यूएस सीधा सीधा जो है फ्रैंकली इसराइल को सपोर्ट करता है। और यहाँ पे जो है राइटर बता रहे हैं कि अभी हमास का आपको पता होगा कि सात अक्टूबर को हमास ने टेरर अटैक कर दिया, जिसकी वजह से इशू और भी ज़्यादा कंसर्न हो गया। और ईरान थोड़ा सा नाराज़ इसलिए हो जाता है ना क्योंकि यहाँ पे ईरान, देखिए इंडिया डायरेक्टली एक तो जब पूछा गया था कि ईरान इंडिया किसके साथ है तो इंडिया एबसेंट हो गया, पहली बात तो कि इंडिया ने सीधा सीधा बोल दिया कि हम इतना ज़्यादा किसी पे सपोर्ट नहीं है, लेकिन हाँ जो हो रहा है वो गलत हो रहा है। दूसरी बात जो है इंडिया ने अभी क्या किया है रिसेंटली, अब इसराइल क्या कर रहा है कि होस्ट कर रहा है, होस्ट यानी पैलेस्टीन के जो लोग हैं उनको अपने कब्ज़े में रखना, उन्हें जो वहाँ लोग इसराइल में पैलेस्टीन के लोग हैं उन्हें बंद करके रखना है ना, हॉस्टेज बनाना। तो वहाँ पे लेबर की ज़रूरत है और भी काम वगैरह करने के लिए, तो इंडिया ने अपनी तरफ से लेबर भेजे हैं इसराइल में। तो इन सारी चीज़ों से क्या होता है कि थोड़ा ईरान जो है और नाराज़ हो गया है। लेकिन इन सब के बावजूद भी ना अभी रिसेंटली जो है मई थर्टीन को जो है इंडिया और ईरान ने वापस चाबहार के एग्रीमेंट को रिन्यू किया है और आपस में प्रॉमिस किया है कि इसको हम और आगे लेके जाएंगे, ठीक है। और इसको मेनली जो है यूनियन मिनिस्टर ने भी बोली है कि इसको शिपिंग, पोर्ट्स, वाटरवेज और सरबना स्नोवॉल ट्रैवल के द्वारा जो है और आगे इसको एग्रीमेंट के साथ आगे बढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइटर बता रहे हैं कि ऑल्दो चाबहार के अलावा जो I M C, I M E C जो ये I M E C इसको बोलते हैं ना, ये India Middle East Economic Corridor, इसमें ईरान को साइडलाइन किया गया है, लेकिन सऊदी अरब जो है अभी भी मेन सॉरी ईरान जो है इंडिया के लिए अभी भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें कि क्या सऊदी अरब जो है इसमें इस चाबहार प्रोजेक्ट में जो है इन्वेस्ट करेगा या इसराइल जो है कभी पार्टिसिपेट करेगा, तो ये क्वेश्चन मार्क है। लेकिन चाबहार प्रोजेक्ट जो है इंडिया के लिए काफ़ी अच्छा कनेक्टिविटी बढ़ाने में एक बहुत अच्छा मेजर रोल प्ले करता है। देखिए अगर हम बात करें कि कब शुरू हुआ था, तो ये इंडिया ईरान अफगानिस्तान के बीच में 2016 में ट्राइपेट साइन हुआ था। मैंने आपको पहले भी बताया था चाबहार पोर्ट का यूज़ हम बहुत पहले से कर रहे थे, लेकिन पहले चाबहार पोर्ट कभी एक साल के लिए, कभी छः महीने के लिए, कभी दो साल के लिए ही हमें लीज पे मिलता था। लेकिन 2016 के बाद से हमने परमानेंटली और स्पेशली 2021 से जब रेजी जो ये प्रेसिडेंट जिनकी डेथ हुई है ना, इसके बाद से तो सीधा दस दस साल का, और इसके बाद ऑटो रिनोवेशन की बात आ गई थी कि दस साल खत्म होने के बाद ऑटो रिनोवेट हो जाएगा और इंडिया इस चाबहार पोर्ट का यूज़ कर सकता है फॉर the central Asia और अफगानिस्तान में अपनी रीच बढ़ाने के लिए, ठीक है। ऑल्दो ऑल्दो पता है यूएस ने क्या किया, गहनी रिजाइम, गहनी रिजाइम किसमें, अफगानिस्तान में है, उनमें अपना रिलेशन को बना के रखा। और आपको पता होगा अफगानिस्तान में अब तो तालिबान का रोल है, लेकिन इससे पहले यूएस की ही मिलिट्री थी। जब यूएस को लगा, जब स्पेशली जो डोनाल्ड ट्रंप जब रूलिंग में थे, तो उन्हें लगा जब यूएस जो है अपना बहुत जीडीपी का बहुत बड़ा मेजर पोर्शन जो है वो कहाँ खर्च कर रहा है, मिलिट्री, और वो भी किस में, अफगानिस्तान में, ठीक है। तो उसने अपनी ट्रुप को वापस बुला लिया। उसके बाद से तालिबान ने पूरा कब्जा लिया अफगानिस्तान को। लेकिन अभी जो है इंडिया और तालिबान के बीच में जो है इतना डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं बढ़ा है, ठीक है। तो काफ़ी जब से तालिबान ने कब्जा रखा है अफगानिस्तान में, तब से इंडिया थोड़ा सा अभी जो है एबसेंट है रिलेशनशिप में अफगानिस्तान के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे इस वजह से थोड़ा सा भी इम्बैलेंस चल रहा है, लेकिन यूएस ने वहाँ की जो घानी गवर्नमेंट है उसके साथ स्पेशली अपने आप को आगे बढ़ाया है और काफ़ी ज़्यादा यूएस गवर्नमेंट भी इंटरेस्ट रखता है कि किसका क्या चल रहा है कैसे, है ना। लेकिन वही बात है कि इंडिया जो है, लेकिन इसके बावजूद भी, है ना, यूएस के इंडिया यूएस रिलेशनशिप के बावजूद भी इंडिया ने काफ़ी कोशिश करी है अपने साथ इस ईरान के साथ रिलेशनशिप को बनाने की। ऑल्दो अभी जो है देखिए इलेक्शन का ईयर है और बाइडेन ऑल्दो चाहते हैं कि ईरान जो है इसराइल के साथ ज़्यादा इशू में ज़्यादा इन्वॉल्व ना हो, स्पेशली पैलेस्टीन, और इंडिया कोशिश करता है कि वो बाइडेन या अमेरिका को नाराज़ ना करे। खैर अब अनसर्टिनिटी है तो देखते हैं आगे क्या है। आपको I hope ये आर्टिकल ओवरऑल समझ में आया होगा। और नेक्स्ट आर्टिकल, एक लास्ट आर्टिकल देख लेते हैं। देखिए एक्सप्लेनेशन पेज में ये एक ना रेंज लैंड के ऊपर था। ये देखिए इसमें वर्ल्ड का रेंज लैंड जो जिसमें जैसे भेड़ बकरी वगैरह चरने जाते हैं ना, वो वाले रेंज लैंड बोलते हैं। तो यहाँ पे बताया कि यूएनसीडी ने convention of United Nation convention of combating desertification ने ये अनाउंस किया है कि वर्ल्ड की रेंज लैंड जो है ना, हाफ ऑफ the land सारे डिग्रेड हो चुकी हैं, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें तो ये मेनली जो है लाइव स्टॉक और वाइल्ड एनिमल के लिए बहुत बड़ा काम करती है, क्योंकि यहाँ पे vegetation, grasses, shrubs, bushes, open forest बहुत ज़्यादा होता है। और अर्थ के ये 1.2 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है। स्पेशली अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में जैसे थार डेजर्ट हो गया, हिमालय के मेडाउज हो गए, तो ये ज़्यादा बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। स्पेशली ये कार्बन सिंक का काम करती है, कार्बन एमिट में, स्टोर हाउस में, फ्रेश वाटर के लिए, डेजर्टिफिकेशन के लिए, प्रिवेंट डेजर्टिफिकेशन के लिए, ठीक है। और इसमें लोग जो है ना, मिलियंस ऑफ पीपल जो है अपनी फूड सिक्योरिटी, लाइवलीहुड के लिए भी डिपेंड रहते हैं इन रेंज लैंड में। और रेंज लैंड जो है ना कम से कम सिक्सटीन परसेंट ग्लोबल फूड जो है प्रोड्यूस कर सा करता है और सेवेंटी परसेंट ऑफ फीड जो है डोमेस्टिकेटेड हर्बीवोरस का भी काम करता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे राइटर बता रहे हैं पिछले सौ साल में जितने पेड़ वगैरह काटे होंगे ना, उसमें हम जितना कॉन्शियस थे, इमोशनल कॉन्शियस थे, लेकिन यहाँ सौ साल में बहुत सारे रेंज लैंड ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन हम साइलेंट डिमाइज रहे हैं, हमने बहुत ज़्यादा चुप्पी बरती है, ठीक है। और यहाँ पे इस क्लाइमेट, और किसने बोला है, ये यूएनसीसी ने बोला है, याद रखना, ठीक है। क्लाइमेट चेंज की वजह से unsustainable land, livestock management practices, conversion of range land to farm land, uncertainty बहुत ज़्यादा स्पेशली इसमें इम्पैक्ट पड़ा है, बायोडाइवर्सिटी काफ़ी ज़्यादा। और इसके साथ साथ वहाँ के जो उस उस, उस इलाके में रहने वाले जो कम्युनिटी के लोग हैं उनके लाइवलीहुड पे भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है। और अगर वहाँ पेस्टरल कम्युनिटीज़ में देखें, sheep, goats, cattle, horse, donkey, camels, yak, llamas, alpacas, pigs, dairy meat, wool, leather, ये सारे प्रोडक्शंस में भी इम्पैक्ट पड़ा है। और अगर आप देखोगे तो there are estimation 500 million pastoralist globally रहते हैं, जिसमें से तेरह मिलियन तो सिर्फ और सिर्फ इंडिया में है। और इंडिया में 46 ग्रुप्स हैं जो मेनली चारावाह का काम करते हैं, जैसे गुज्जर्स हैं, बकरवालाज हैं, रेबरीज हैं, राइकाज हैं, कुरबाज हैं, मालदियारीज हैं, ठीक है। मेनली ये लाइव स्टॉक का काम करते हैं। और इंडिया का ट्वेंटी परसेंट जो है वर्ल्ड का लाइव स्टॉक पॉपुलेशन मेंटेन करता है। और 77% ऑफ द पैस्टोरलिज्म ना मेनली कॉमन लैंड में है, और ये किसके अकॉर्डिंग है, पैस्टोरलिस्ट इन इंडिया की रिपोर्ट 2020 के अकॉर्डिंग है ये डेटा, ठीक है। और अगर हम बात करें कि इंडिया की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मिल्क जो है वर्ल्ड के कम से कम 23% मिल्क प्रोडक्शन सिर्फ और सिर्फ इंडिया से होता है, और वो भी इन्हीं पैस्चर लैंड से ही होता है। और इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है बफेलो मीट का, लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है शीप और गॉट मीट का, ठीक है। तो इस वजह से काफ़ी इम्पैक्ट है। तो ये था आज का आर्टिकल। Thank.